तो देखो प्यारे प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को कि इसमें ये क्या कहते हैं कि अगर कोई ट्रेन है जो चल रही थी आराम से कांस्टेंट स्पीड से चल रही है, ये उसकी कांस्टेंट स्पीड है, ठीक है। तो अगर ये उसकी कांस्टेंट स्पीड है तो उस स्पीड से इस स्पीड से चल रही है, क्लियर है। तो इस स्पीड से चलने के बाद ये ट्रेन का स्टेशन है, this is the basically train station. और अगर ये ट्रेन स्टेशन है तो इस ट्रेन स्टेशन पे अगर तुम देखोगे तो 500 मीटर पे अगर यहाँ पे ब्रेक लगाती है तो यहाँ जाके रुक जाती है, स्टेशन पे स्पीड जीरो जाती है। लेकिन वही ट्रेन जो 20 से चल रही थी अगर ब्रेक 250 मिड पॉइंट पे लगाए तो वो स्टेशन पे रुकेगी नहीं, आगे बढ़ जाएगी। यहाँ से क्या होगा, आगे निकल जाएगी यार, बात आ रहा है समझ में। तो अगर यहाँ से आगे निकल जाएगी तो हमें निकालना है कि ये दो केस हो गए, तो स्टेशन को क्रॉस करेगी तो उसकी स्पीड कितनी होगी। तो third third equation of motion लगा दो पहले वाले पार्ट के लिए, तो पहले वाले पार्ट के लिए थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन लगा दो। इनिशियल वेलोसिटी फाइनल स्टेशन पर रुक गई है, इनिशियल ट्वेंटी से चल रही थी, यहाँ से एक्सेलेरेशन आ गया माइनस ट्वेंटी या टू बाई फाइव। तो सेकेंड इक्वेशन के लिए लगाओगे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन, तो यह आ जाएगा टू ए एस, ब्रेक लग चुका है मेरे भाई, तो फाइनल स्पीड इनिशियल ट्वेंटी का स्क्वायर और यह आ जाएगा टू और यह आ जाएगा माइनस माइनस ए की वैल्यू अगर देखोगे तो टू बाई फाइव है और यह आ जाएगा दो सौ पचास, तो यह आ जाएगा फिफ्टी, तो फिफ्टी और यह आ जाएगा माइनस टू हंड्रेड और प्लस फोर हंड्रेड, ठीक है। तो यहाँ से बी की वैल्यू आ जाएगी टू हंड्रेड अंडर रूट। तो टू हंड्रेड अंडर रूट क्या होता, तो ये टू हंड्रेड अंडर रूट मतलब ये हुआ कि हाँ ये दिए थे एक्स अंडर रूट, तो एक्स की वैल्यू कितना आ जाएगा टू हंड्रेड। तो दिस इज फाइनली इंटीजर, यहाँ पे जो ये फिल इन द ब्लैंक्स यहाँ टू हंड्रेड आएगा। This is the final solution of this problem. Thanks for watching this video.